तो आज कि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप पिक्साट एप की मतलब से इस तरह की फोटो अडिटिंग कैसे कर सकते हो इस वीडियो में हमने आपको स्टेप बाइश सब्सक्राइब करना अगर आपको पूरा देखेंगे तो अच्छी तरीकी से सीख जाएंगे अ अब से ग्रिक्वेस्ट है अभी तक आपने हम इंस्ट्राइब फॉलो नहीं किया तो हम इंस्ट्राइब फॉलो कीजिए इंस्ट्राइब लिंग डिस्कुप्सिन में मिलेगी तो चलिए इस खमाल की वीडियो को स्टाट करते हैं मैं आरे आप देख रहे हैं हो आरे आई लोगो Pixar अपके अंदर ओपिन कर लेना है पिकसा अपके अंदर आने के बद सबसे पहले इस फोटो का हम गाराउंड डार चेंज करेंगे उसके लिए हम टूल्स पे क्लिक करेंगे और पहले फोटो में कुछ से 60 प्लस कर दिया हूँ और यहां पर कॉंट्रास्ट को भी 35 के राउंड रख लेना है से चुरेशन को थोड़ा सा ही बढ़ाना है लगबग 25-20 इतना ही और उसके बाद यहां से आपको हाई लेट्स को कम कर देना है मैंने माइनस 14 कर दिया और उसके बाद यहां से आपको से इरेस करना है तो उसके लिए हम यहां से इरेस को सिलेक्ट करेंगे और अपनी फोडो को जूम करेंगे और सिम्पली इसे फेस पे इरेस कर देंगे फेस ठीक है तो पूड़े फेस और हैंड से मैं थोड़ा सा जल्दी इरेस कर लेता हूं तो यहां पे मैं पूड़े फेस में जो भी है color की adjustment यहां पर light के adjustment जो है हमारी complete हो चुकी है ठीक है तो अब आपको जाना है fx में यानि की effects में तो यहां पर आपको लिखा आएगा fx जो की आपको यहां पर के नीचे इस पर आपको click कर देना है इस पर click करने के बाद आप रहोगी यहां पर एफ पर तो आपको सबसे last में चले जाना है यहां आने के बाद आपको यहां पर बहुत से filters मिल जाना है आपको यह सेकंड नमर वाला सेलेक्ट करना है जिस पर लिखा होगा color गया नारutan ऩो आपको यह बाला सेलेक्ट करना है उसके बाद यह Pam Hier Lyft तो यह इस तरीके से फोटो का बैगराउंट नर्ड जो है चेंज हो जाएकÁ तो उसकेWhis के लिख मिंदे कर देना है और मैक्स को आपको लेफ्ट साइड के और लगबग 20 के आराउंड रख देना है इससी क्या होगा कि आपका फोटो का बैगराउंड परफेक्ट तरीके से यहां पर ब्लैक कलर की हो जाएगी मतलब डार्क हो जाएगी उसके बाद ऊपर एक साइन का मार्क पे हम क्ल क्लिक करने के बाद ब्राइटनेस को हम बढ़ा देंगे थोड़ा सा लगबग 10-20 नहीं गयास लगबग यहां पर 5-6 बढ़ा देंगे ब्राइटनेस को अपने हिसाब से देख लेना क्योंकि आपके फेस को कितना गोड़ा करना है वह आप डिसाइड करोगे उसके बाद यह करने के बाद नीचे आपको मिलेगी इंवर्ट करने कंने करने के लिए हम पर आताि मार्क पर साइन हाय ⁡ मतलए है इससे यह होगा कि यहां पर काफी जदा वाइट हो चुकी है यानि की फेस भी गोड़ा हो चुका है तो यहां पर देख पार होगा इस फियर लबली को भी एक महीं ने लग जाते हैं लेकिन यहां पर हमने मिल्टों पर कर दिया उसके बाद यहां से एड़ फोडो पर क्लिक करेंगे और कुछ प दिख लेंगे तो यहां पर इस तरीके से आपको यहां पर कर दिया है अपको जुम करके जुम आउट करके ऐसे कर लेना ठीक है जो कि मैं यहां से कर दिया और उसके बद लाइट को जुम आट्स को यहां हम सिट चोड़ देना है है तब कोने के ले जाकर उपर कि ए चोड़ देना है तो यहां पर में वार बार यारत क्लिक हो जा रहा है यहां पर पर जा नहीं समझनी आ रहा उसके बाद इस तरी के साब को इसके blend mode को स्क्रीन कर देना है भforward यह से कर दिया स्क्रीन और इसे थोरा सा जूम आउट करेंगे फोटो को और इस तरीके से हम सेट कर देंगे ताकि लगे कि वहां से जो है मतलब हमारी फोटो में जो ऊपर की और बैगराउंड है ना उदर से हमारी लाइट आ रही गया ऐसा लगना चाहिए तो इस तरीके से आपको अपने फोटो को जूम आउट करना है और इसे अच्छे तरीके से करने मतलब घुमा कर देख लेना है कि आपके बैगराउंड में किस तरीके से अजस्ट होती है क्योंकि आपको इसे प्रिचाइड करना है कि आपके फोटों में पोच कैसा होगा उसके बाद यहां से एक लिए इस प्लिक करेंगे और यहां से एक रिस कर देंगे और अपने कर लेना है तो यहां पर हमारी काम होती है खतम काम नहीं होती है यहां पे खतम लेकिन अभी भी कुछ बाकिया जैसे कि हम अपने फोटो में और भी क्लेडिटी एड के नहीं वतलब सीबी वाले लूग चाहिए वाई हमें तो उसके लिए हम तो उस पर क्लिक करेंगे अब अ करना है यहां से आपको अपिक क्लिक करने के बाद यहां से आपको के का अप्षण मिल लेगा और तो इसके लिए हम यहां से पर देंगे अपने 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 आर्व से जो भी हम effect background के लिए add करेंगे वो सिर्फ हमारे background पर ही होना चाहिए तो यहां पर देख पार हो कि मैंने यहां से erase कर दिया तो finally यहां पर हो जाता है erase हमारे face इससे और हैंसे और उपर एक sign का आपको mark दीख जाएगा एक दो मतलब जितना भी दिख जाए उस पर क्लिक कर देना है इधर आपको left चाहिए में भी एक मिलेगा इस पर क्लिक कर देना है इससे हमारी photo completely हमारी edit हो चुकी है यहां पर जो भी आपकी photo इस तरीकी processing होगी और हो जाएगी से गैलरी में तो दोस्तों इसी तरीके से आपको अपने photo को कुछ इस टाइप का edit करना है मुझे उमीद है यह वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक किजिए अपने दोस्तों के साथ जरूर सेर किजिएगा तो फिलाल के लिए जतने ही जल्द लोटते किसे नई वीडियो साथ तब तक के लिए लेव यू और टेक केर बैबाए